So hi everyone and welcome to Cafe Pedia. मेरा नाम है ऋतुराज और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हमारे 2024 के boards का लेवल कैसा रहने वाला है उस बारे में। लेकिन मैं आपको बता दूं कि फाइनली हम लोगों ने थोड़ा सा अपने स्टूडियो की सेटअप करने की कोशिश करी है, थोड़ा मोड़ा हम लोग स्टेबल हो चुके हैं ताकि अब हम आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा क्वालिटी और काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में वीडियोस दे पाए जो कि आपके 2024 boards में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे। हमने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और बाकी सारी strategy अपलोड कर दी है जो कि आप सितंबर से फॉलो करके boards में अच्छे से अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो। चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके एक बार चेक कर लेना और अपने सारे दोस्तों से इन वीडियोस को जरूर शेयर कर देना। नाउ देखो यार, अगर बात करें 2024 के boards के लेवल की, तो मैं एक चीज एकदम क्लियर बता देता हूं कि 2024 का बोर्ड जो है वो 2023 के बोर्ड से थोड़ा सा टफर पोर्शन पे रहने वाला है। अब इसके पीछे काफी सारे लॉजिक्स है, काफी सारे बातें हैं जिसको हम सारा सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे और इसको टैकल कैसे करना है वो भी मैं आपको बता रहा हूंगा पूरी तरह से। तो 2024 बोर्ड जो है हमारा वो होने वाला है हमारा 2024 के फेब टू मार्च में। और मैं आपको बता दूं एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट कि पहले ये चीजें चल रही थी कि फिर से वो टर्म वन टर्म टू वाला जो हमारा था स्प्लिट वो लाया जाए, बट वो टर्म वन टर्म टू वाला स्प्लिट को कैंसिल कर दिया और अब आपके सिर्फ एक boards होने वाले हैं। हालांकि आपके जो इंटरनल मार्क्स थे यानी कि जो थर्टी परसेंटेज मार्क्स है अप्रॉक्स जो आपके स्कूल्स देते हैं वो आपको आपके स्कूल से मिल जाएंगे, तो उसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है। रेस्ट आपके जो भी मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर अगर आप टेंथ में हो तो जो भी सब्जेक्ट्स के जो भी प्रैक्टिकल वाले मार्क्स है जो इंटरनली आपको मिलते हैं, basically internal marks including practical and viva, वो आपको बहुत ही अच्छे क्वांटिटी में बहुत ही अच्छे से मिल जाएंगे, ऐसा समझ लो आप। और ये भी बता दूं कि यार चाय समोसा तो चलता ही है, बाकी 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 आगे बढ़ते हैं। और मैं आपको बता देता हूं कि 2024 के boards का लेवल जो होने वाला है वो कंसेप्चुअल के साथ साथ थोड़ा सा हाई लेवल पे जा रहा है। पैटर्न चेंज कुछ खास नहीं हुए हैं, 2023 और 2024 के पैटर्न्स में कुछ खास चेंज नहीं हुआ है, बट कुछ चीजें हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं और कुछ टॉपिक्स हैं जो कि रिफ्रेश किए गए हैं। हालांकि वो आपके पोर्शन में हैं बट उनसे आपको क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेंगे। इस पे मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा। जो टॉपिक्स आप बस पढ़ोगे और उससे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस ना के बराबर आएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको उस पर ध्यान नहीं देना, आपको उस पर भी ध्यान देना है ऑब्वियसली, क्योंकि हम लोग यार boards को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। लास्ट टाइम पे इनका कब दिमाग घूम जाए कोई नहीं जानता है। मैं बता दूं कि 2024 का जो boards है वो कंसेप्ट की तरफ ज्यादा जा रहा है। इन, इसका मतलब यह है सिंपल सिंपल कि अगर आपको कंसेप्चुअल नॉलेज नहीं है आप लैक कर जाओगे। अगर आप ये सोच के चल रहे हो कि मैं सिर्फ और सिर्फ कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस करके चला जाऊंगा मेरा काम हो जाएगा, तो नहीं, आप तब भी लैक कर जाओगे। आपके लिए कंसेप्ट और थ्योरी यहां होनी चाहिए और यही होनी चाहिए। जब तक आपको एक एक पॉइंट्स, एक एक चीजें समझ नहीं आती हो, कृपया करके किसी भी चैप्टर को स्किप ना मारे। जब तक एक एक लॉजिक समझ नहीं आता हो स्किप ना मारे, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन आपको 2024 boards में देखने को मिलेंगे वो सारे के सारे क्वेश्चंस कंसेप्चुअल होंगे, यानी कि थ्योरी तो भैया दबा के ही पढ़नी पड़ेगी। अब देखो, क्योंकि थ्योरेटिकल अप्रोच थोड़ा सा ज्यादा बढ़ रहा है तो थ्योरी तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, थ्योरी को टैकल करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वहां पर जब भी थ्योरी की बात आती है यार, एक ही बात आती है कि हमें एक अच्छे एजुकेटर और टीचर से पढ़ना पड़ता है।
चिंता मत करो, कोई भी बैच लेके नहीं आया हूं मैं, टेंशन मत लो, अभी से ही वैसा नहीं कर रहा। बट एक चीज एकदम क्लियरली बता रहा हूं तुम्हें कि अभी तुम एक बढ़िया टीचर ढूंढो, चाहे तुम यूट्यूब पर ढूंढो या कहीं भी ढूंढो, क्योंकि at the end you need a teacher जिनसे आपको पढ़ के समझ आना चाहिए, जिनकी बातें आपके दिमाग में बैठनी चाहिए और जिनके बातें आप एग्जाम में क्वेश्चन के नीचे इजीली लिख पाओ। ये चीज़ अभी के टाइम पे तुम्हारे लिए सबसे नंबर वन प्रायोरिटी पे होनी चाहिए, चाहे तुमने पढ़ना शुरू किया हो या नहीं किया हो। उनसे ही पढ़ो, उनके वीडियोस देखो, भले ही तुम्हारे स्कूल कोचिंग में तुम्हारे साथ फ्रॉड हो गया हो, नहीं समझ में आता हो, बट अपने लिए एक टीचर ढूंढो ऑनलाइन जो टीचर तुम्हें उस चीज़ों को, उस कंसेप्ट को बहुत ही अच्छे से समझा पाए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि आप पे गुड क्वेश्चन का प्रैक्टिस होना चाहिए, गुड सेट ऑफ क्वेश्चन की आपके पास एक प्रैक्टिस होनी ही चाहिए, यानी कि वैसे क्वेश्चन जिनके एग्जाम में आने के सबसे ज्यादा चांसेस है। अब उसके लिए आपके लिए मैं लेके आऊं एक बहुत ही बढ़िया शस्त्र। शस्त्र की यूज पड़ती है जब आपको boards 2024 में एकदम हाईएस्ट मार्क्स स्कोर करना है। काफी ज्यादा ढूंढने के बाद मैं आपके लिए लेके आया हूं Oswaal Books की तरफ से cbse के क्वेश्चन बैंक्स, जो कि आप अभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। ये जो क्वेश्चन बैंक है यार, ये मेरे को अभी तक के सबसे परफेक्ट लगे। ये हमारे क्लास टेंथ वाले बच्चों के लिए क्वेश्चन बैंक और ऑन दी अदर हैंड ये हमारे क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के क्वेश्चन बैंक्स, जो कि आपको बहुत सारे सभी सब्जेक्ट्स के प्रेजेंट है। अब ये क्वेश्चन बैंक्स क्यों लेने हैं? ये क्वेश्चन बैंक्स इसलिए लेने हैं क्योंकि इन क्वेश्चन बैंक्स में जो क्वेश्चंस है वो बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग है, यानी कि वो सारी चीजें जो कि आपके पुराने प्रीवियस ईयर में आ रखी है लेकिन इस साल वो नहीं आएंगी, उन सभी को इसमें से रिमूव कर दिया गया है, यानी कोई भी बड़ी झंझट आपके लिए नहीं है। और तो और इसमें यार आपके लिए प्रेजेंट है क्रिस्प रिवीजन नोट्स, यानी कि आपको अगर टाइमली रीडिंग करनी है किसी चैप्टर की, किसी चैप्टर पे कितना टाइम देना है, वो सारी डिटेल्स, और उसके साथ साथ ऐसे रिवीजन नोट्स और ऐसे माइंड मैप्स जो कि आपके चैप्टर को और बहुत ज्यादा आसान बना देते हैं रिवीजन और पढ़ने के पर्सपेक्टिव से। साथ ही में इसमें 2000 से भी ज्यादा क्वेश्चंस है और वो भी विथ बोर्ड मार्किंग स्कीम, यानी कि जब आपके एग्जाम में कॉपीज चेक होते हैं तो उसमें किस स्टेप पे कितनी मार्किंग मिलेगी, सारे के सारे सॉल्यूशन इसमें प्रेजेंट है with your boards marking scheme. और इसके थ्रू आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोग चेक भी कर सकते हो कि आप एक्चुअल में कितना स्कोर कर पाओगे with the cbse marking scheme. और तो और कॉन्सेप्ट क्लियरिटी की कोई टेंशन ही नहीं है, इससे आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होगी क्योंकि इसमें बहुत सारे नोट्स, माइंड मैप्स और काफी सारे ऐसी चीजें दे रखी है जिससे आपके कॉन्सेप्ट को आप टॉप नॉच पे लेके जा सकते हो। और तो और इसमें आपकी सबसे 100% प्रैक्टिस के लिए ना ही सिर्फ 2000 क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया, उसके साथ साथ आपके लिए इसमें दिए गए हैं प्रैक्टिस पेपर्स जो कि आपके बिल्कुल 2024 के boards के पैटर्न पे इसमें प्रेजेंट है। और ना ही सिर्फ इतना बल्कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से इसमें आपके लिए केस बेस्ड, एजर्शन रीजन और ये सारे क्वेश्चन कॉम्पिटेंसी बेस्ड इसमें प्रेजेंट है जो कि आपके 2024 के boards में आने वाले हैं।
तो भूलना मत, Oswaal Books के क्वेश्चन बैंक्स को अभी जाके मंगा लो, क्योंकि अभी बेस्ट ऑफर्स चल रहे हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे डाल दे रहा हूं। और इस चीज को अपने दिमाग में डाल लेना कि अगर तुम्हें एक्चुअली में स्कोर करना है तो भैया प्रैक्टिस की बहुत जरूरी है, और प्रैक्टिस के लिए जो सबसे बढ़िया चीज अभी आपके पास अवेलेबल है वो है Oswaal Books के question bank. Link is given in description, जाओ फटाफट मंगा लो। देखो यार, जैसा कि मैंने तुम्हें बोला कि तुम्हें टैकल तो करने पड़ेंगे क्वेश्चन, और इसके लिए तुम्हारे पास कोई भी सेकंड ऑप्शन नहीं है। ये चीज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंटली बता दे रहा हूं। क्वेश्चंस को टैकल करने के लिए तुम्हारे पास क्वेश्चन बैंक्स हो जाएंगे, टीचर्स हो जाएंगे, लेकिन लास्ट में जो सबसे इंपॉर्टेंट होगी वो होगी सेल्फ स्टडी। जब भी आप किसी भी वीडियो को देखो, ये चीज कुछ पॉइंटर्स है जिसका कि कोई भी नीचे डाल देना, टाइम इस टाइम सबको पता चलना चाहिए। जब भी आप कोई भी वीडियोस को देखो, कैसी भी वीडियोस को देखो, एक चीज हमेशा अपने दिमाग में रखना, make your notes from it. Please किसी और के नोट्स मत लो। अगर तुम्हें लगता है कि मैं इस भैया के नोट्स डाउनलोड करके उसको पढ़ के मैं टॉप कर जाऊंगा, let me make this clear for you, if you are in 10 well and good, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन if you are in 12th don't do this at all. 12th के बच्चे ये चीज तो नहीं करें, मैं नहीं एक्सपेक्ट करता। मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि तुम अपनी पढ़ाई करते करते अपना नोट्स साथ में बनाते चलोगे। देखो यार, नोट्स का मतलब होता है किसी भी चीज, इंपॉर्टेंट चीजें तुमको लगी, कोई भी चीज नहीं समझ में आ रही, किसी भी चीज की तुमको ईजी अंडरस्टैंडिंग हो रही है, उसको एक जगह पे उतारना, ठीक है, उस चीज को तुम ही समझ पाओगे। अगर कोई बंदा, दूसरा बंदा जो है वो नोट्स बना के दे रहा है, यार that is nothing other than a book. एक बुक भी आपको मैं दे दूंगा जो कि बहुत ही समरी वाली बुक होती है, जिसमें सभी सभी डेफिनेशंस छोटे में लिखे होते हैं, जैसे कि एक नोट्स में लिखे होते हैं जो कि आप डाउनलोड करते हो, बट वो तो बिल्कुल बुक पढ़ना हो गया ना। नोट्स का मतलब ही होता है कि what you have learn that that's what you will write, मतलब जो तुमने पढ़ा है वही तुम लिखोगे। ये नहीं करोगे भैया कि मैंने पढ़ा ही नहीं है, मैं सीधा नोट्स उठाऊंगा, नोट्स पढ़ूंगा, 10 क्वेश्चन बनाऊंगा, अरे मैं तो साहब बन गया। नहीं, नहीं होता है वैसे। मैं एक रियलिटी बता देता हूं, जब तक तुम अपने क्वेश्चन बैंक्स को नहीं लगाते, जब तक तुम अपने से नोट्स को नहीं बनाते, जब तक तुम अपने से वीडियोस को नहीं देखते और जब तक तुम उसकी थ्योरी और कंसेप्ट को नहीं समझते, इट इज वर्थलेस। एकदम क्लियर बोल रहा हूं, इट इज वर्थलेस। अगर तुम्हें एक्चुअली में boards 2024 में स्कोर करना है, क्योंकि जो पैटर्न है वो रिवॉल्विंग है, कंसेप्ट की तरफ यार मैं पहले मैं बता रहा हूं, अगर तुम मेरे टाइम पे होते उस समय कंसेप्चुअल क्वेश्चन की उतनी ज्यादा नहीं थी, मतलब उतनी ज्यादा कंसेप्चुअल क्वेश्चन नहीं आते थे, एक लिमिट पे आते थे। अब यार कंसेप्चुअल क्वेश्चन थ्योरी ही इतनी हार्ड आने लगी है कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि वो दुनिया भर का न्यूमेरिकल्स बना के चले जाते हैं। थ्योरी को प्लीज देखो, थ्योरी को प्लीज समझो, इस लेवल पे समझो कि अगर मैं तुम्हें उसमें 5 वर्ड दे दूं क्वेश्चन में, वो क्वेश्चन के तुम्हें 2 वर्ड मिनिमम भी समझ में आ रहे हैं, अगर 5 अलग अलग वर्ड्स है उसमें 2 वर्ड भी समझ में आ रहे हो, तो तुम उस पर एक अच्छा एक पेज का आंसर लिख सकते हो। एटलीस्ट, एटलीस्ट तुम्हारे पास इन्फो होना चाहिए अबाउट एवरी टर्म्स, तुम्हें समझ आना चाहिए। अगर मैं तुमसे एक छोटा सा पूछता हूं एलडीडीवी या कुछ भी एक छोटा सा कॉन्सेप्ट पूछता हूं, तुम्हें उसके बारे में पता होना चाहिए। यह तभी होगा जब तुम थ्योरी पे ध्यान दोगे।
मैं शुरू से और आखिरी तक ये बोलूंगा, थ्योरी को कभी भी ये मत करना कि उसको अलग रख देना, न्यूमेरिकल्स और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे भागना। थ्योरी इज इंपॉर्टेंट। लास्ट में जब यार एक चीज बता दूं, चाहे तुम्हें मैं स्टीम इंजन का बोट क्यों ना दे दूं, जब लास्ट में तुम डूबने लगोगे ना तो तुम्हारा वही जो लकड़ी का पटरा है और वही जो चप्पू है ना, वही काम आता है। तो लकड़ी का पटरा और चप्पू एक्चुअल में थ्योरी ही है। स्टीम बोट बनाने से भले ही तुम बहुत आगे पहुंच जाओगे, लेकिन अगर कभी मुसीबत की घड़ी आएगी तो तुम्हें तुम्हारी थ्योरी ही बचाती है, ये बस याद रखना। तो इन सभी पॉइंट्स को याद रखना, ये सभी पॉइंट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अभी से तुम्हारे लिए। अभी से अगर इनका ध्यान रखोगे तो boards 2024 में कभी भी तुम पीछे नहीं हटोगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। मुझे पता है कि ये सेट ऑफ इंफॉर्मेशन तुम्हें बहुत पसंद आई होगी, अपनी सारे दोस्तों में इसको स्प्रेड करना। तुम वीडियो स्प्रेड करो ना करो, अपने मुंह से जरूर बता देना कि देखो भैया इस बार ऐसा होने वाला है, इसलिए इस हिसाब से प्रिपेयर्ड हो जाओ, ताकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा बच्चों को सेव कर पाएं। ठीक है, वीडियो को लाइक करके सारे दोस्तों में शेयर करना। Oswaal Books के क्वेश्चन बैंक का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके परचेज कर सकते हो। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye, take care and peace. जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।